Hello friends, welcome to Starlite Education. आज हम पढ़ेंगे class 10th की social science सब्जेक्ट, और social science सब्जेक्ट में हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सेकंड। और चैप्टर नंबर सेकंड के हमने तीन वीडियो कंप्लीट कर लिए हैं। यदि आपने इन तीनों वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी गई है, वहाँ से आप इन तीनों वीडियो को देख सकते हैं। तो आज हमारा जो सेकंड चैप्टर है उसका हम फोर्थ वीडियो देखेंगे, यानी कि फोर्थ वीडियो में हम देखने वाले हैं Tughlaq Dynasty के बारे में। थर्ड वीडियो में हमने खिलजी डायनेस्टी के बारे में देखा था, जो सेकंड वीडियो था उसमें हमने स्लेव डायनेस्टी के बारे में देखा था, और जो फर्स्ट वीडियो था उसमें हमने इंट्रोडक्शन देखा था सेकंड चैप्टर से रिलेटेड। तो आज हमारा जो फोर्थ वीडियो है इसमें हम Tughlaq Dynasty के बारे में पढ़ेंगे। तो Tughlaq Dynasty के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको मैप बता देना चाहता हूँ। तो ये आप Tughlaq Dynasty का मैप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्शन है, इस वाले पोर्शन पर Tughlaq Dynasty के जितने भी रूलर थे वो रूल करते थे, राइट। ये वाला पोर्शन, तो ये है Tughlaq Dynasty का मैप। तो हम पढ़ रहे हैं दिल्ली सल्तनत, और दिल्ली सल्तनत में टोटल फाइव डायनेस्टी है। Slave dynasty, Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, Sayyid dynasty and Lodi dynasty, ठीक है। तो ये पांच डायनेस्टी है। तो यदि आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए इंट्रोडक्शन वाला, उसमें आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि दिल्ली सल्तनत से पहले क्या था और स्लेव डायनेस्टी की स्थापना किस प्रकार से हुई है, वो सब, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत में हम फाइव डायनेस्टी पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं स्लेव डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी को हमने कंप्लीट कर लिया है। तो स्लेव डायनेस्टी में हमने पढ़ा था कि ट्वेल्व जीरो सिक्स से लगाकर ट्वेल्व नाइन जीरो तक जो है वो स्लेव डायनेस्टी रहती है, यानी कि बारह सौ छः से लगाकर बारह सौ नब्बे तक जो है वो स्लेव डायनेस्टी रहती है, यानी कि एट्टी फोर ईयर्स। आगे बात समझ में, चौरासी साल। फिर स्लेव डायनेस्टी के बाद में खिलजी डायनेस्टी आती है, जो कि कब से कब तक रूल करती है, बारह सौ नब्बे से लगाकर तेरह सौ बीस तक, यानी कि थर्टी ईयर्स, राइट। फिर आती है Tughlaq Dynasty. खिलजी डायनेस्टी के बाद में आती है Tughlaq Dynasty. तो आज हम Tughlaq Dynasty के बारे में ही पढ़ने वाले हैं, इनके रूलर्स के बारे में। तो जो Tughlaq Dynasty है, तो ये Tughlaq Dynasty जो है वो तेरह सौ बीस से लगाकर चौदह सौ चौदह तक जो है वो रहती है, यानी कि तेरह सौ बीस से लगाकर चौदह सौ चौदह तक Tughlaq Dynasty के जितने भी रूलर हैं वो रूल करते हैं। और ये जो है वो नाइन्टी फोर ईयर्स जो है ये रूलर्स रूल करते हैं Tughlaq Dynasty के। सबसे ज़्यादा टिकाऊ जो डायनेस्टी है दिल्ली सल्तनत में वो Tughlaq Dynasty है, यानी कि सबसे लॉन्गेस्ट रूल है इस डायनेस्टी का दिल्ली सल्तनत पर। दिल्ली सल्तनत के अंदर सबसे लॉन्गेस्ट रूल किसका है, तो वो है Tughlaq Dynasty. और सबसे शॉर्टेस्ट रूल किसका है, सबसे कम रूल किस कौन सी डायनेस्टी ने किया दिल्ली सल्तनत के अंदर, तो खिलजी डायनेस्टी।
राइट। तो फिर आती है स-, सैयद डायनेस्टी और लोधी डायनेस्टी, तो इनके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो Tughlaq Dynasty के बारे में क्या याद रखना है, 1320 से लगाकर 1414 तक Tughlaq Dynasty रहती है और ये जो इसके रूलर्स होते हैं वो 94 ईयर्स इस डायनेस्टी को कंटिन्यू रखते हैं, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस Tughlaq Dynasty के जो रूलर्स होते हैं उनका नाम सबसे पहले तो फर्स्ट होते हैं गियाजुद्दीन तुगलक, मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और नाजिरुद्दीन महमूद। ये होते हैं Tughlaq Dynasty के रूलर चारों। तो गियाजुद्दीन तुगलक जो होते हैं वो कौन होते हैं? ये होते हैं फाउंडर, Tughlaq Dynasty के फाउंडर कौन है? गियाजुद्दीन तुगलक। गियाजुद्दीन तुगलक जो है वो किसको मार के, आ, इस डायनेस्टी की स्थापना करते हैं Tughlaq Dynasty की? तो जो, आ, खिलजी डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे नाजिरुद्दीन खि-, खुसरो, उनको मारकर गियाजुद्दीन तुगलक इस Tughlaq Dynasty की स्थापना करते हैं। क्या पढ़ा था हमने लास्ट में? जो खिलजी डायनेस्टी थी उसमें हमने लास्ट रूलर, आ, का क्या नाम देखा था? लास्ट जो रूलर थे उनका नाम था नाजिरुद्दीन खुसरो। क्या नाम था? नाजिरुद्दीन खुसरो। तो इस नाजिरुद्दीन खुसरो को मारने के बाद में ये, ये गियाजुद्दीन तुगलक इस नई डायनेस्टी की स्थापना करते हैं जिसका नाम होता है Tughlaq Dynasty. और गियाजुद्दीन तुगलक का जो बेटा होता है वो होता है मोहम्मद तुगलक। कौन? मोहम्मद तुगलक। इस मोहम्मद तुगलक को जो है वो जोना खान के नाम से भी जाना जाता है। और फिर जो फिरोज शाह तुगलक होते हैं वो इस मोहम्मद तुगलक के कजिन होते हैं, यानी कि चचेरे भाई। और फिर फिरोज शाह तुगलक का जो बेटा होता है वो होता है फतेह खान। ठीक है, फतेह खान के बारे में हम नहीं पढ़ेंगे। और जो इस डायनेस्टी के जो लास्ट रूलर होते हैं वो होते हैं नाजिरुद्दीन महमूद। तो सबसे पहले हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं गियाजुद्दीन तुगलक के बारे में। तो he become the sultan of Delhi after killing Nasiruddin Khusro in 1320, यानी कि, अ, तेरह सौ बीस में, 1320 में जो गियाजुद्दीन तुगलक है वो किसको मार देते हैं? नाजिरुद्दीन खुसरो को। ये नाजिरुद्दीन खुसरो कौन होते हैं? तो खिलजी डायनेस्टी के लास्ट रूलर। तो इनको मारकर ये दिल्ली के सुल्तान बनते हैं गियाजुद्दीन तुगलक, राइट। और ये फाउंडर है Tughlaq Dynasty के। Initially he faced many revolts and to crush the revolt he send his son Jona Khan. Jona Khan got victory in Bengal, यानी कि इन्होंने बहुत सारी रिवोल्ट फेस की है और कुछ रिवोल्ट को क्रश करने के लिए अपने बेटे जोना खान को भी भेजा, राइट। यानी कि इन्होंने बहुत सारी रिवोल्ट फेस की है और कुछ रिवोल्ट फेस करने, कुछ रिवोल्ट को क्रश करने के लिए, उन, उन रिवोल्ट्स को दबाने के लिए अपने बेटे जोना खान को भी भेजते हैं गियाजुद्दीन तुगलक। और जो गिया-, जोना खान होता है वो बंगाल में जीत भी हासिल करता है, right. Jona Khan got victory in Bengal, यानी कि जो, अ, जोना खान होता है वो बंगाल में, अ, जीत भी हासिल करता है। ये जोना खान, जोना खान कौन होता है? तो गियाजुद्दीन तुगलक का बेटा, राइट।
तो अब हम देखते हैं गियासुद्दीन तुगलक की मृत्यु कैसे होती है। तो इससे पहले मृत्यु से पहले हमने क्या पढ़ा था कि ये दिल्ली के सुल्तान कब बने? 1320 में। किसको मार के? नासिरुद्दीन खुसरो को मारकर। इनका बेटा जोना खान, और जोना खान ने जो है वो बहुत सारी रिवोल्ट क्रश किए और इन्होंने जो जोना खान है इन्होंने बंगाल में भी जीत हासिल की है, ये हमने पढ़ा था। और गियासुद्दीन तुगलक फाउंडर है किस डायनेस्टी के? Tughlaq Dynasty के। अब हम देखते हैं इनकी मृत्यु कैसे होती है। तो during reception ceremony in Delhi a wooden building collapsed due to he due to this he dead. यानी कि जो दिल्ली है, ठीक है, तो दिल्ली में क्या होता है कि एक स्वागत समारोह होता है। तो उस स्वागत समारोह में के समय क्या होता है कि एक वुडन बिल्डिंग होती है, यानी कि एक लकड़ी की बनी एक बिल्डिंग होती है, इमारत, जो कोलैप्स्ड हो जाती है, यानी कि नीचे गिर जाती है वो लकड़ी की बिल्डिंग। तो उसके कारण इनकी मृत्यु हो जाती है। जो वो लकड़ी की बिल्डिंग नीचे गिरती है तो उसके नीचे आ जाते हैं गियासुद्दीन तुगलक और उनकी वही मृत्यु हो जाती है। तो ये कहाँ होती है? तो दिल्ली में। दिल्ली में किस समय एक रिसेप्शन हो रहा था उसके समय में, यानी स्वागत समारोह हो रहा था तो उस समय। तो इनके बारे में पढ़ लिया है गियासुद्दीन तुगलक के बारे में। अब हम पढ़ेंगे जोना खान के बारे में। गियासुद्दीन तुगलक के बाद में इनके बेटे जोना खान सुल्तान बने। तो जोना खान जो सुल, सुल्तान बने थे तो इन्होंने क्या किया, अपना नाम चेंज कर दिया। जोना खान ने अपना नाम मोहम्मद रख लिया, ठीक है, मोहम्मद तुगलक, राइट। जोना खान और मोहम्मद तुगलक में कंफ्यूज मत होना, दोनों एक ही नाम है। पहले जोना खान कहा जाता था इनको, फिर ये सुल्तान बने तब इन जोना खान ने क्या किया, अपना नाम जो था वो चेंज रख दिया कर दिया और नाम रखा मोहम्मद तुगलक। तो अब हम देखते हैं मोहम्मद तुगलक वही जोना खान, किसके बेटे? गियासुद्दीन तुगलक के बेटे। तो मोहम्मद तुगलक के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो Jona Khan become the sultan in the name of Muhammad Tughlaq, यानी कि जो जोना खान है, जोना खान कौन है? गियासुद्दीन तुगलक के बेटे। तो जोना खान जो है वो सुल्तान बनते हैं और अपना नाम चेंज कर देते हैं मोहम्मद तुगलक, राइट। मोहम्मद तुगलक जो है वो अपना नाम रखते हैं, मोहम्मद तुगलक नाम पर ये सुल्तान बनते हैं जोना खान। जोना खान कहो या मोहम्मद तुगलक कहो, एक ही बात है। He renamed his its capital as Daulatabad, यानी कि इन्होंने अपनी कैपिटल का नाम जो था वो रीनेम करवा दिया। अपना कैपिटल का नाम क्या रखा? दौलताबाद रखा। पहले क्या था? तो दौलताबाद से पहले नाम था देवगिरी। मोहम्मद तुगलक के जो सुल्तान बने थे तब पहले जो नाम था इनकी कैपिटल का वो देवगिरी था, और देवगिरी से दौलताबाद रख दिया अपनी कैपिटल का नाम। He circulated the token currency, यानी या जो मोहम्मद तुगलक थे इन्होंने अपने समय में, अपने रूल के समय टोकन करेंसी भी सर्कुलेट की थी, राइट।
Ibn Battuta Moroccan traveller visited India during his rule, यानी कि एक मोरक्कन के एक ट्रैवलर है, यानी कि मोरक्कन के एक यात्री हैं इब्न बतूता, राइट। इब्न बतूता एक मोरक्कन यात्री हैं जिन्होंने इनके समय में इंडिया को विजिट किया था, राइट। किसके समय में? मोहम्मद तुगलक जब रूल कर रहे थे तो उनके समय में एक इब्न बतूता थे जिन्होंने मोरक्कन, इब्न बतूता थे जिन्होंने इंडिया को विजिट किया जब मोहम्मद तुगलक यहाँ पर रूल कर रहे थे इंडिया में। और इन इब्न बतूता को कुछ रिवोल्ट क्रश करने के लिए चाइना भी भेजा था। या इब्न बतूता की और मोहम्मद तुगलक की जो थी वो मित्रता हो गई थी, दोनों आपस में मित्र बन गए थे। तो मोहम्मद तुगलक ने जो है इस इब्न बतूता को क्या भेजा, चाइना भी भेजा, ठीक है, कुछ रिवोल्ट के कारण। अब हम देखते हैं five policy of Muhammad Tughlaq. अब मोहम्मद तुगलक की कुछ पॉलिसी देखते हैं। तो इंक्रीजिंग टैक्स टैक्सेस इन दोआब, यानी कि दोआब में जो थे इन्होंने टैक्स इंक्रीज कर दिए। Making Devagiri as the capital, यानी कि अपनी कैपिटल जो थी वो देवगिरी को बनाया। फिर इस देवगिरी का नाम क्या रखा बाद में, पहले तो देवगिरी बनाया अपनी कैपिटल, फिर इस कैपिटल का नाम जो है वो चेंज कर दिया और फिर रखा Daulatabad, right. Issue issuing token currency, यानी कि इन्होंने टोकन करेंसी इशू की या सर्कुलेट की। अटैक ऑन खुरासन, यानी कि इन्होंने जो खुरासन नाम की जो जगह है उस पर भी इन्होंने अटैक किए, राइट। तो ये है मोहम्मद तुगलक के बारे में। क्या पढ़ा हमने फर्स्ट में, ये जोना खान, इनका पहले नाम जोना खान था और ये मोहम्मद तुगलक नाम से जो थे वो सुल्तान बने और इनके पिता का नाम गियासुद्दीन तुगलक और ये सेकंड रूलर है Tughlaq Dynasty के। इन्होंने अपनी कैपिटल का नाम चेंज कराया, इन्होंने टोकन करेंसी सर्कुलेट कराई और इनके समय में एक यात्री आए थे, मोरक्कन के यात्री आए थे इब्न बतूता, ठीक है, और इनकी कुछ पॉलिसी है ये। अब हम पढ़ते हैं फिरोज शाह तुगलक। तो फिरोज शाह तुगलक जो है वो किसके बाद में सुल्तान बनते हैं, तो मोहम्मद तुगलक के बाद में फिरोज शाह तुगलक जो है वो क्या बनते हैं, सुल्तान बनते हैं। तो ये क्या लगते हैं फिरोज शाह तुगलक मोहम्मद तुगलक के क्या लगते हैं, तो ये होते हैं कजीन, यानी कि चचेरे भाई, राइट। मोहम्मद तुगलक के फिरोज शाह तुगलक जो होते हैं वो चचेरे भाई होते हैं, फिर ये रूलर बनते हैं। After the death of Muhammad Tughlaq his cousin Firoz Shah become the Sultan in 1351। Firoz Shah Tughlaq जो होते हैं वो मोहम्मद तुगलक की मृत्यु के बाद में सुल्तान बनते हैं 1351 में। 1351 में फिरोज शाह तुगलक जो हैं वो क्या बनते हैं, सुल्तान बनते हैं। किसकी मौत के बाद में? मोहम्मद तुगलक की मौत के बाद में। और ये किरो कजीन होते हैं, चचेरे भाई होते हैं फिरोज शाह तुगलक, किसके? मोहम्मद तुगलक के। He appointed his son Fateh Khan as his successor and issue issue coins along with his name. यानी कि जो फिरोज शाह तुगलक थे इन्होंने अपना सक्सेसर जो था वो नियुक्त कर लिया था फतेह खान को। फतेह खान जो था वो फिरोज शाह का क्या था, बेटा था। कौन? फतेह खान। तो इन फिरोज शाह ने क्या किया कि अपने बेटे फतेह खान को सक्सेसर नियुक्त कर दिया, यानी कि उत्तराधिकारी। मेरे मरने के बाद में जो आ, सुल्तान बनेगा वो मेरा बेटा बनेगा फतेह खान। ये इन्होंने पहले ही क्या किया, नियुक्त कर लिया। और इन्होंने जो कॉइन्स इशू करवाए थे, जो कॉइन्स इशू करवाए थे फिरोज शाह तुगलक ने, वो अपने नाम से और अपने बेटे के नाम से करवाए थे। फतेह खान और फिरोज शाह तुगलक के नाम से इशू कॉइन्स करवाए थे। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। He brought Ashokan pillars from Topra and Meerut, यानी कि इन्होंने जो थे वो अशोकन पिलर भी खरीदे थे। कहाँ से? तो टोपरा और मेरठ से। ये दो जगह हैं, तो यहाँ से इन्होंने अशोकन पीरियड जो पिलर होते हैं वो खरीदे थे। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। पर इन्होंने खरीदे, पर उन पर जो लिखा था वो किसी को समझ में नहीं आया था। And he populated the towns Hisar, Firoz and Firozabad, यानी कि इनके इन्होंने जो थे वो कुछ नगर भी बनाए थे, जैसे कि हिसार हो गया, हिसार नगर, फिरोज़ नगर और फिरोज़ा नग, फिरोज़ाबाद। इनके समय इन्होंने ये नगर बनाए थे और ये उस समय बहुत फेमस थे। तो अब हम पढ़ते हैं नासिरुद्दीन महमूद के बारे में, राइट। तो इनसे पहले भी कुछ सुल्तान आते हैं पर उनके बारे में हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हमने जो Tughlaq Dynasty में जो रूलर पढ़े हैं उन वो सारे रूलर के बारे में हम नहीं पढ़ रहे हैं, जितने भी रूलर थे उनके बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, कुछ इंपॉर्टेंट रूलर के बारे में पढ़ रहे हैं, राइट। वैसे वो उन तीनों रूलर के बारे में पढ़ा था, वो तो हम सीक्वेंस वाइज पढ़ रहे थे, बट जो नासिरुद्दीन महमूद है उनसे पहले भी कुछ सुल्तान आए थे, तो उनके बारे में हम नहीं देखेंगे क्योंकि हमारी बुक में नहीं दिया हुआ है। तो हम देखेंगे नासिरुद्दीन महमूद के बारे में। तो नासिरुद्दीन महमूद जो हैं वो लास्ट रूलर हैं Tughlaq Dynasty के। मोस्ट इंपॉर्टेंट एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है कि Tughlaq Dynasty के लास्ट रूलर का नाम बताओ, वो है Nasiruddin Mahmud, right. Next, during this time Turkish invader Timur Lenk invaded India in 1398 AD. यानी कि जब नासिरुद्दीन महमूद रूल इनका जब राज चल रहा था, जो Tughlaq Dynasty है उस पर जब ये रूल कर रहे थे, तब एक तुर्किश इन्वेडर आया, यानी कि तुर्किश जो कंट्री है, तुर्किश का एक आक्रमणकारी आया जिसका नाम था तैमूर लैंग। तैमूर लैंग ने इन पर आक्रमण कर दिया। किस पर? इन नासिरुद्दीन महमूद पर 1398 में, राइट। तो जो तुर्किश इन्वेडर जो तैमूर लैंग आया था, उसने क्या किया कि तेरह सौ अट्ठानवे में इन पर आक्रमण कर दिया नासिरुद्दीन महमूद पर, और तैमूर लैंग ने जो है वो और नई डायनेस्टी की स्थापना कर दी, सैयद डायनेस्टी। तो सैयद डायनेस्टी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। यदि आप इस चैप्टर के नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं या साइंस हो चाहे social science हो, जितने भी चैप्टर हैं उनके नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो दे दी गई है how to download notes science chapter and SST chapter. तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि नोट्स कैसे डाउनलोड करने हैं। तो जाइए आप देखिए, टेलीग्राम चैनल है, वहाँ से आप नोट्स डाउनलोड कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, आज के लिए बस इतना ही।